किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूँ रामलाल धाकड़ और आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। किसान भाइयों, इस समय पर प्याज की फसल में कई प्रकार की समस्याएँ देखने को मिल रही हैं। इस समय पर कुछ किसानों के प्याज ग्रोथ नहीं कर रहे हैं तो कुछ किसानों के प्याज में पीलापन आ रहा है। कुछ किसानों के प्याज का कंद बड़ा नहीं बन रहा है तो कुछ किसानों के प्याज में थ्रिप्स का अटैक हो रहा है। तो मुझे इस समय पर बहुत से किसानों के कमेंट मिल रही हैं, जिनमें किसानों का यह कहना है कि वह अपने प्याज में दवाई डाल डालकर थक चुके हैं, लेकिन उनके प्याज अच्छी ग्रोथ नहीं कर रहे हैं। तो इस वीडियो में हम प्याज की फसल में एक ताकतवर स्प्रे के बारे में बात करेंगे, जिस स्प्रे से प्याज में बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। उस स्प्रे से अगर आपके प्याज में पीलापन आ रहा होगा तो पीलापन दूर हो जाएगा, प्याज में थ्रिप्स भी कंट्रोल हो जाएंगे और पौधे की ग्रोथ भी अच्छी हो जाएगी, पौधा पूरी तरह से हरा भरा हो जाएगा। तो उस स्प्रे में हमें कौन-कौन सी दवाओं का प्रयोग कितनी मात्रा में करना चाहिए, इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए। और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास में जो घंटे का निशान आए हैं उसे भी ज़रूर दबा दीजिए, ताकि हम जैसे नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, गर्मियों के दिनों में प्याज में रोग आने का मुख्य कारण थ्रिप्स होते हैं, क्योंकि जब तापमान बढ़ता है तब पौधे में थ्रिप्स का अटैक हो जाता है। अगर थ्रिप्स की पहचान के बारे में बात करें तो आप पौधे की पत्तियों के बीच में ध्यान से देखना, आपको छोटे-छोटे कीड़े नजर आ जाएंगे। शुरुआती अवस्था में थ्रिप्स पीले रंग के होते हैं और जब यह एडल्ट हो जाते हैं तब यह काले रंग के हो जाते हैं। अगर बात करें कि थ्रिप्स पौधे को किस प्रकार से नुकसान पहुंचाते हैं तो थ्रिप्स पत्तियों का रस चूसते हैं, जिसके कारण पौधा कमज़ोर पड़ जाता है। पौधे की पत्तियों पर फंगस लग जाती है, जिसके कारण पत्तियों पर सफ़ेद रंग के धब्बे पड़ जाते हैं और पौधे में पीलापन आ जाता है और थ्रिप्स के कारण ही प्याज में जलेबी रोग आता है। किसान भाइयों, प्याज की पत्तियों का जिस जगह से थ्रिप्स रस चूसते हैं उस जगह पर फंगस लग जाती है, जिसके कारण पौधा बहुत ज़्यादा खराब हो जाता है। कहने का मतलब यह है कि प्याज में लगने वाले अधिकतर रोगों का कारण सिर्फ थ्रिप्स होता है। इसलिए अगर आप प्याज में थ्रिप्स को कंट्रोल कर लेते हो तो आपके प्याज में दूसरे रोग भी आसानी से कंट्रोल हो जाते हैं। थ्रिप्स के अलावा बहुत से किसानों के प्याज ग्रोथ नहीं कर पा रहे हैं, तो आपके प्याज ग्रोथ नहीं कर रहे हैं तो ग्रोथ बढ़ाने के लिए प्याज में एन पी के उन्नीस उन्नीस या अच्छे टॉनिक का प्रयोग करना चाहिए। किसान भाइयों, चलिए अब बात करते हैं स्प्रे के बारे में, मतलब कि हमें प्याज में सभी प्रकार के रोगों को कंट्रोल करने के लिए कौन-कौन सी दवाओं का स्प्रे करना चाहिए। तो थ्रिप्स को कंट्रोल करने के लिए आप इमिडाक्लोप्रिड छिहत्तर प्रतिशत डब्ल्यू जी और लैम्बडा साइलोथ्रिन चार पॉइंट नौ प्रतिशत इसी टेक्निकल वाली कीटनाशक को मिक्स करके स्प्रे करें, तभी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
अगर इनकी मात्रा के बारे में बात करें तो आप एक एकड़ में 30 ग्राम इमिडाक्लोप्रिड सत्तर प्रतिशत डब्ल्यू जी और 150 एम एल लेमड़ा साइलोथ्रिन 4.9 प्रतिशत इसी टेक्निकल वाले कीटनाशक का प्रयोग करें। किसान भाइयों, लेमड़ा साइलोथ्रिन के संपर्क से त्वचा पर खुजली होती है, इसलिए आप स्प्रे करते समय गोल को हाथ ना लगाए और अपने मुंह पर कपड़ा जरूर बांध ले। इसके अलावा थ्रिप्स के कारण जो फंगस फैलती हैं उस फंगस को कंट्रोल करने के लिए आप धानुका कंपनी की कोनिका का प्रयोग करें। कोनिका में कासुगामाइसिन और कॉपर ऑक्सीक्लोराइड दो टेक्निकल होते हैं, जिसमें से कासुगामाइसिन बैक्टीरिया को कंट्रोल करता है और कॉपर ऑक्सीक्लोराइड फंगस को कंट्रोल करता है। अगर इसकी मात्रा के बारे में बात करें तो आप एक एकड़ में 350 ग्राम कोनिका का प्रयोग करें और अगर आपके पौधे की ग्रोथ कम है तो ग्रोथ बढ़ाने के लिए आप बायोटा लिक्विड टॉनिक का प्रयोग करें। बायोटा लिक्विड समुद्र में पाए जाने वाली शैवालों से बनता है, जिसके प्रयोग से पौधे की ग्रोथ बहुत ही तेज़ी से बढ़ती है। अगर इसकी मात्रा के बारे में बात करें तो आप एक एकड़ में 250 एम एल बायोटा लिक्विड का प्रयोग करें। किसान भाइयों, आप कीटनाशक, फफूंदीनाशक और टॉनिक के साथ सिलिकॉन चिप को जरूर मिलाएं। चिप को मिलाने से दवा पत्तियों पर अच्छी तरह से चिपक जाएगी, जिससे दवा का रिजल्ट अच्छा मिलेगा। तो किसान भाइयों, आप वीडियो में बताई गई दवाओं को मिक्स करके अपने प्याज में स्प्रे करते हो तो आपके प्याज में बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।